तो गाइस यहाँ पे poco x five Pro के लॉन्च होने के बाद में यहाँ पे काफी सारे वीडियोस आपने देख लिए होंगे जिसमें कि भर भर के इसकी तारीफ के पुल बांध दिए गए, जहाँ पे कैमरा के बारे में, सॉफ्टवेयर के बारे में, हर एक चीज के बारे में काफी सारी तारीफें की जा रही हैं। लेकिन इसमें भाई कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनको ज्यादातर क्रिएटर्स ने या तो हाईलाइट ही नहीं किया है, या तो अगर हाईलाइट किया है तो बहुत ही हल्के से बता के निकल गए। लेकिन आज की इस वीडियो में हम लोग भाई बात करेंगे poco x five Pro के टॉप फाइव Major Problem जो कि हर एक इंसान को जानना जरूरी है, जो भी इस फोन को परचेस करने की सोच रहा है या फिर जो भी कंफ्यूज है इस फोन के बीच में और इन दोनों फोन्स के बीच में, Realme और Redmi के बीच में। तो फिर गाइस बिना देरी किए हुए चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहली प्रॉब्लम तो गाइस आ जाती है यहाँ पे सॉफ्टवेयर की ही। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आपको आउट ऑफ the box केवल एंड्रॉइड ट्वेल्व देखने को मिल रहा है और केवल दो ही यहाँ पे एंड्रॉइड के अपडेट्स देखने को मिलेंगे, थर्टीन और फोर्टीन। उसके बाद क्या, और पोको का तो एक्सपीरियंस ऐसा रहा है कि इसमें ज्यादा अपडेट्स आते नहीं है, तो मुझे लगता नहीं कि बहुत ही जल्दी यहाँ पे आपको कोई मेजर अपग्रेड एंड्रॉइड थर्टीन का देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ में M I U I fourteen दिया दिया गया है, लेकिन वो केवल नाम का है गाइस। यहाँ पे M I U I fourteen का एक भी फीचर इसमें नहीं दिया हुआ है। मैंने एक शॉर्ट बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको डिटेल में बताया था कि M I U I fourteen जो ग्लोबल वाले वेरिएंट में आ रहा है वैसा ही आपको इसमें देखने को मिलेगा, पर वो सारे फीचर्स जो कि M I U I fourteen के ग्लोबल वाले वेरिएंट में है वो भाई है ही नहीं, और चाइनीज वाले फीचर्स की तो बात आप भूल ही जाइए, ठीक है। तो केवल नाम का दिया हुआ है M I U I fourteen. इसके बाद गाइस यहाँ पे जो सेकंड वाला है प्रॉब्लम, वो भी इससे भी बड़ी प्रॉब्लम है कि यहाँ पे प्रॉपर बैंड के सपोर्ट नहीं है फाइव जी के, जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है कि फ्यूचर में आपको फाइव जी कनेक्टिविटी के इश्यूज यहाँ पे देखने को मिले। खासकर गाइस एक ऐसा बैंड है जो कि इंडिया में आने वाला है और वो इसमें भी नहीं है, वो एक हाई फ्रीक्वेंसी बैंड है और भाई उसके अंदर तो स्पीड इंटरनेट की और भी बेहतरीन देखने को मिलेगी फाइव जी की, तो वो वाला बैंड का सपोर्ट ही नहीं है, तो अगर वो इंडिया में कहीं पे आया तो वो इसमें देखने को आपको नहीं मिलेगा। तो गाइज अगर वीडियो अभी तक ही पसंद आई है ना तो भाई प्लीज भाई वीडियो करिएगा लाइक, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करना भूलना नहीं। इसके बाद गाइज यहाँ पे बिल्ड की भी एक ऐसी बात निकल के आ रही है जो कि poco x five Pro को थोड़ा सा संशय में डाल देती है। यहाँ पे एक हमने बेंड टेस्ट देखा जिसमें हमने देखा कि ये फेल हो गया, और भाई मैंने उस फोन को पर्सनली जाकर के मैंने एक्सपीरियंस किया कि केवल आप लोगों के लिए कि देखे देखे तो सही कि मतलब टूटा तो टूटा क्यों। तो गाइज मैंने वहां पे देखा एक्चुअल में जो फ्रेम है ना उसकी क्वालिटी ऐसी है, एक्चुअल में जेन्युइन में ये प्रॉब्लम है। और भाई देखो बैक से तो आपको प्लास्टिक देखने को मिलता है, अगर गिरेगा तो बैक तो नहीं टूटेगा, लेकिन हाँ भाई फोन पीछे रखेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे संशय होगा यहाँ पे एक बार लोगों को। और मैंने भाई देखा काफी सारे लोगों ने इसीलिए, केवल इसीलिए यहाँ पे अपने ऑर्डर्स को कैंसिल भी किया है। लेकिन गाइस इसके बाद में एक और ऐसी प्रॉब्लम है जो कि काफी सारे यूजर्स के दिमाग में अब बैठ गई है, वो है मदरबोर्ड का इशू।
पोको का इससे पहले जितना भी रिकॉर्ड रहा है उसके अंदर हमने देखे हैं कि पोको के फ़ोन्स डेड होते हुए देखने को मिल रहे हैं लोगों को, और जिसकी वजह से अगर यहाँ पे कोई अपडेट पहली बात तो जल्दी देते नहीं है, और अगर इन्होंने दिया तो एक रिस्क रहेगा कि भाई मदरबोर्ड या फिर कैमरा इसका वर्क करना बंद ना कर दे। इसके बाद last but not the least guys, front selfie camera की लो लाइट परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छी नहीं लगी है। यहाँ पे डिटेल्स काफ़ी ज़्यादा गायब है। फ्रंट कैमरा की नाइट के शॉट्स की बात बोल रहा हूँ, दिन में काफ़ी अच्छे शॉट ले लेता है पर नाइट में इसकी मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिली है। तो कलेक्टिवली अगर देखा जाए तो ये सारी प्रॉब्लम्स है, और मुझे नहीं लगता कि किसी ने आपको ये सारी प्रॉब्लम एक साथ बताई है, तो आप ये सारी प्रॉब्लम्स को दिमाग में रखिएगा, उसके बाद ही में आप सोचिएगा whether you should buy Poco X five Pro or not.